हेलो फ्रेंड्स हम कर रहे हैं मुहावरे और लोकुक्तियां देखिए उरता तीर जेलना उरता तीर जेलना मतलब देखिए समझे तीर जा रहा है उरता हुआ और वो बीच में किसी और ने जेल लिया मतलब किसी और को लगने वाला था लेकिन दूसरे ने ले लिया मतलब अन् संकट को अपने उपर लेना रंगा सियार होना मतलब अंदर से तो सियार है लेकिन रंग करके आया है उपर से और कुछ है उपर कुछ अंदर कुछ छप पर फार कर देना बिना परिश्रम के अचानक से प्राप्त हो जाना गागर में सागर मतलब कम सब्दों में बहुत अर्थ वाली बात बोलना चौत का चांद होना किसी के लिए शुब होना जैसे हम चौत का चांद बहुत शुब मानते हैं पूजा करते हैं तो चौत का चांद होना किसी के लिए शुब होना रिपीट करेंगे अब हम उड़ता तीर जिलना अन्निक के संकट को अपने उपर लेना रंगा सियार होना उपर से कुछ, अंदर से कुछ छप पर फार कर देना बिना परिश्रम के देना या अचानक प्राप्त होना गागर में सागर कम सब्दों में बहुत अर्थ चौत का चान्द होना किसी के लिए शुब होना थेंक यू